दिन था 17 सितंबर 2020। ये वो दिन था जब संसद में खेती से जुड़े तीन कृषि कानून पास किए गए। इस दिन को देश में किसानों के लिए काला दिन माना गया था, क्योंकि इस दिन संसद में कृषि कानून पास किए गए थे, मगर किसानों को ये कानून उनके हित में नहीं लग रहे थे और किसानों ने सरकार से ये मांग की थी कि इन तीनों कानूनों को रद्द किया जाए, मगर सरकार ने किसानों की मांगों को अस्वीकार कर दिया, जिसकी वजह से केंद्र सरकार और किसानों के बीच जंग छिड़ गई। और बस फिर क्या था, किसानों ने इन तीनों कानूनों के खिलाफ आंदोलन करने का निर्णय ले लिया। किसानों ने सरकार को चेतावनी दी कि अगर ये कानून वापस नहीं लिए गए तो किसान दिल्ली की तरफ कूच करेंगे और उग्र आंदोलन करेंगे। 26 नवंबर 2020 को दिल्ली और हरियाणा के बॉर्डरों को दिल्ली पुलिस ने सील कर दिया। सिंघू बॉर्डर पर कई लेयर के बैरिकेड्स लगाए गए। सीमेंट के स्लैब, कंटीली तारें, रेत से भरे ट्रक, हथियारबंद जवान और मुस्तैद खड़े दंगा रोधी वाहन। ये पूरी तैयारी सरकार ने तीन कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों को दिल्ली की तरफ बढ़ने से रोकने के लिए की थी। दिल्ली पुलिस के इन बैरिकेडों की तस्वीरें जब मीडिया और सोशल मीडिया के जरिए लोगों तक पहुंची तो सवाल उठा कि क्या एक लोकतांत्रिक देश में पुलिस नागरिकों को इस तरह से रोक सकती है? दिल्ली या भारत में कहीं और पहले इस तरह की सख्त बैरिकेडिंग नहीं देखी गई थी। कई जगह टकराव हुआ और किसानों पर पानी की बौछारें की गई, लेकिन तमाम बाधाओं को लांघते हुए किसान आखिरकार 27 नवंबर की सुबह दिल्ली की सीमाओं पर पहुंच ही गए। दिल्ली को हरियाणा, पंजाब और आगे हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर से जोड़ने वाले नेशनल हाईवे 44 को हरियाणा की पुलिस ने कई जगह से खोद दिया। सीमेंट के भारी स्लैब लगाकर रास्ता जाम किया गया। पुलिस, सेना, सरकार और किसानों के बीच लगातार ये संघर्ष चलता रहा और इस आंदोलन ने इतना व्यापक रूप ले लिया कि सरकार को सोचने पर मजबूर होना पड़ा। सरकार और किसानों के बीच इस मामले को लेकर सुलझाने के लिए कई बार बैठक की गई, मगर कोई भी संतोषजनक हल नहीं निकल सका। किसानों ने सरकार के प्रस्तावों को ठुकरा दिया। इस आंदोलन को कई बड़ी हस्तियों का समर्थन भी मिला तो कुछ इसके खिलाफ भी थे। परिस्थितियां बदलती रही, मगर किसानों का हौसला नहीं डगमगाया। इस आंदोलन के दौरान 700 से ज्यादा किसानों की जान चली गई। हजारों किसानों पर एफआईआर दर्ज की गई। किसान आंदोलन को रोकने की भरपूर कोशिश की गई, मगर किसानों ने किसी भी सूरत में हार नहीं मानी और पूरे एक साल के कठिन संघर्ष के बाद आखिरकार सरकार को किसानों की एकता और कड़े संघर्ष के आगे झुकना पड़ा। पूरे एक साल बाद सरकार ने ये घोषणा कर दी कि खेती से जुड़े तीनों कृषि कानून वापस लिए जाएंगे और संसद के अगले सत्र में ये प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। किसानों के लिए ये एक ऐतिहासिक जीत है, क्योंकि इस जीत के लिए सैकड़ों किसानों ने अपनी जानें गंवाई हैं। हालांकि सरकार ने ये कानून वापस लेने की घोषणा तो कर दी है, मगर किसानों का कहना है कि उन्हें सरकार पर भरोसा नहीं है। जब तक संसद में तीनों कानून रद्द नहीं किए जाते, तब तक किसान अपना आंदोलन जारी रखेंगे। भारतीय किसान यूनियन के मुख्य गुरनाम चढ़ूनी ने सरकार के इस फैसले के बाद सभी आंदोलनकारियों को धन्यवाद किया है और कहा कि किसानों की एकता और कड़े संघर्ष के आगे सरकार को आखिरकार झुकना ही पड़ा और अगला फैसला संयुक्त किसान मोर्चा की मीटिंग में लिया जाएगा। किसानों को ये लगता है कि मोदी का ये ऐलान सिर्फ उन खोखले वादों जैसा है जो नेता चुनाव से पहले करते हैं और बाद में भूल जाते हैं। इसलिए किसान अपना आंदोलन जारी रखने का निर्णय ले रहे हैं। किसानों ने इस एक साल के आंदोलन के दौरान काफी कुछ सहा है। सैकड़ों किसानों ने अपनी जान गंवाई है। न जाने कितने दुख दर्द सहने के बाद किसानों ने इस फैसले से राहत की सांस ली है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि इतना सब सहने और 700 से अधिक जानें गंवाने के बाद क्या किसान सरकार को माफ कर पाएंगे या नहीं।